नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों इस वीडियो में आपको अपडेट करने जा रहा हूँ एक ऐसी जानकारी के बारे में जिसको जानकर आप चौक जाएंगे दोस्तों आज के अरबपतियों को आप भूल जाएंगे ऐसे अमीर आदमी का नाम सुनेंगे जी हाँ दोस्तों मानो इतिहास में पैसे की सबसे बड़ी बर्बादी क्या थी इतिहास में पैसे को कचरे की तरह कब इस्तिमाल किया गया इस चीज को मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों इतिहास में सबसे बड़ी पैसे की बरबादी का मतलब मनसा मूसा की तीर थे आत्रा जी हाँ दोस्तों आज के अरपपतियों को भूल जाएए 14 सदी के दोरान माली में अब तक सबसे अमीर आदमी रहता था जिसका नाम था मनसा मूसा, बिल गेट्स और अलन मस्क अपने अदानी जी आज टॉप लेवर पर हैं लेकिन उनकी संपती का 14 सताबदी के पूरवाद के दोरान माली सामराज के सासक मनसा मूसा के मेल खाना संभव लगता है उनकी कुल संपती लगबग 400 विलियन अमेर की डॉलर होने का नुमान है जिसका मुख्यकार नमक और सोने जैसे प्रयाप्त संसाधन है दोस्तों मैं अगर आपको बताओं कि उस समय में अमीर ब्यक्ती जो था जिनका नाम था मनसा मूशा उनका कुल संपती तो मैंने बता दिया है लेकिन आगे कुछ ऐसी चीजे बताओंगा जिसको जानकर आप चोक जाएंगे दोस्तों क्या कोई ब्यक्ती नमक और सोने का ब्यापार करके अरबो रूपय कमा सकता है चोदाहमी सताब्दी में जी हाँ दोस्तों एक धर्म निष्ट मुशलमान की रूप में वापनी हज यात्रा के लिए मक्का की यात्रा पर निकल पड़े यात्रा जो नुमानित हजार मेल की दोरी पर होगी और मुशा और एक कारवा द्वारा यात्रा तहे की गई थी जिसमें लगबग 10,000 सैनिक वादास का कुछ जुन्ड सामिल था जो फार्सी रेशम में लिप्टा हुआ था और सुनहरे कमचारी थे इस दोरान को मानो इदिहास में सबसे बड़ा अ इसका कारव मिस्त्र की अर्थव्यवस्था में भारी गिरावट होने का था यानि कि इसे ठीक करने में मिस्त्र वासियों को एक दसक से भी अधग समय लग गया दोस्तों बताऊंगा किस तरीके से मिस्त्र की अर्थव्यवस्था शर्मराई थी दोस्तों मूसा की उदार्ता और बिदेशी वस्तुओं की खरीद ने मिस्र के बाजार में सोने ही सोने डाल दिया यानि कि जल्द ही सोने जैसे की इम्तिधातू का वहाँ कोई मोल भाव नहीं रहा और उसने मिस्र की अर्थब्यवस्ता को लगभग नस्त ही कर दिया जैसा कि दोस्तों मैंने एक और वीडियो बनाया है कि सरकार क्यों नहीं नोट ज़्यादा छपे ताकि सरकार की गरी भी कम हो जाए दोस्तों इस वीडियो को भी आप देखिए डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दे दूँगा कि ट्यों सरकारे सीमित संसाधों से जादा नोट नहीं चाप सकती है जिस तरीके से एक बैंक को कुछ पैसे गिरिवी रखना पड़ता है जो भी जानकारी दिया हूँ वो जानकारी एक ऐसे अरभपती व्यक्ति के जीवन से जुड़ी हुई है जो चौदाहवी सताबदी में था आज कल के अरभपती उसके आगे फेल हैं तो मंसा मूसा को आप पढ़िए और समझे बाकी जानकारी आपको अच्छी लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजी धन्यवाद दोस्तों